आपना भी स्क्रीन पर इस्टेटेस देखा दोस्तों ताज हम वही इस्टेटेस क्रियेट करने वाले हैं तो अगर इस चैनल पर नहीं हो तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक कर देना ठीज दोस्तों आपको मैं ऐसे ही कुछ नहीं कुछ नहीं इस्टेटेस एडिटिंग सिखाता रहता हूँ तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब जरूर कर लेना ओके फ्रेंज तो ऐसा इस्टेटेस बनाने के लिए सबसे पहले आपको एक एक की जरूत पड़ेगी जिसका नाम है अलाइट मोसन अगर आपके पास नहीं है तो डाउनलोड कर लेना मेरे वीडियो की डिस्क्रिप्शन बोक्स में लिंक मिल जाएगी यहाँ फिर आप मेरे टेलिग्राम चैनल से भी डाउनलोड कर सकते हो ओके दोस्तों यहाँ अगर आपको कुछ भी प्रॉलम आती है तो आप मुझे इस्टाग्राम पर मेसेच कर देना मैं आपकी पूरी हेलप करूँगा इस्टाग्राम की आईटी आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन बोक्स में मिल जाएगी यहाँ फिर आप सर्च कर लेना अट देरेट रोयल सिवराज ठीक है दोस्तों कुछ इस तरह से आएगा यह वाला ना इसे सर्च कर लेना तो आपको मिल जाएगी ठीक है दोस्तों इतना करने काद आपको क्या करना भैर मेरे वीडियो की डिस्क्रिप्शन बोक्स से दो प्रोजेक्टे डाउनलोड करना है और दोनों आपको डाउनलोड करने के बाद project के option पर click कर देना यहाँ पर आपने जो project input किया है वो दो उपर की side आ जाएंगे तो हमें simple size bitmark song को open कर लेना है open करने कर दो यहाँ पर कुछ इस तरह से यहाँ पर आ जाएगा तो हमें इस तरह से आगे आना है ठीक है दोस्तों यहाँ पर आ जाना 2.25 सेकंड पर 2.25 सेकंड पाने का दिस प्लस वाले आइकन पर click करना media का option पर click करना और यहाँ उसे photo select करने के लिए इस folder पर click करना जिस folder में भी आपकी photo उस folder को select कर लेना okay friends so मैं जिस folder में भी photo उसे select करूंगा उसका जो भी photo लगानी है उस photo पर हम click कर देंगे तो यहाँ से मैं कोई सी भी photo select कर लेता हूँ यह photo select कर लेता हूँ उसका जिसे full screen में करने के लिए उपर three dot पर click करेंगे पात्वे नमबर पर मिल जाएगा फिल composition एरिया इस पर click करना है उसका जिस तरह से last में आ जाना है लाश्टे में आने का दिस वाल option पर click कर देना तो यह photo आ जाईगे आपकी लाश्टे तक उसका अद आपको क्या करना दोस्तों यहाँ पर इस तरह से आने के बाद आपको यहाँ पर आ जाना है इस तरह से उसका दिया प्लस के आइकन पर click करना है यह एक shape ले लेना इस तरह से shape पर click कर देना है और इसे full screen में इस तरह से कर लेना है ठीक है दोस्तों full screen में करने का दा आपको क्या करना इसे इस तरह से last तक ले आना है यहाँ पर click कर देना तो इस तरह से last तक आ जाएगा इसके बाद color and fill के option पर click करना कोई सा भी एक color ले लेना इस तरह से उसके बाद आपको क्या करना यह वाला option दिखेगा इस पर click करना है और आपको यहाँ पर पेले इसे इस तरह से खीच लेना ठीक है दोस्तों इस तरह से खिचना है इसे बीच में सेट करना है और यहां से इस तरह से खिच लेना है ठीक है दोस्तों इसे इस तरह से कर लेना है कुछ इस तरह से इसे सेट कर देना ठीक है दोस्तों तो मैं इस तरह से कर लेता हूं आप देख लिजिए अच्छे से कुछ इस तरह से करना है उसके बाद आपको क्या करना है यहां पर क्लिक करना वाइट वाले ले लेना उसके आपको यहां पर क्लिक कर देना और उसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों इस तरह से क्लिक करना यहां पर और यह वाला ओप्शन दिखेगा इस पर क्लिक करना है sorry guys इस पर click कर देना है आपको इस एखा देना इस पर click करना दीसरे number पर और इसे इस तरह से नीचे लियाना ठीक है दोस्तों इस तरह से नीचे last तक लियाना तो यहां पर आपका जो उपर का color है वो हट जाएगा और नीचे जो border है वो बच जाएगी उसकाद आपको खाले जगे में टच कर देना और इस तरह से आ जाना ठीक है दोस्तों बस आपको इतना ही करना है उसकाद आपको क्या करना है यहाँ पे आना है और इसे थोड़ा सा उपर स्क्रोल कर देना और इस वालो अप्शन पर क्लिक करना आपको ठीक ह और यहां पर आपको इस वाल उप्शन पर क्लिक करना और यहां पर पेस्ट लेर कर देना ठीक दोस्तों उसका दिसे ओपन कर लेना और यह जो इस तरह से हो रहा है तो इसको भी हम यहां से क्या करना है इस पर क्लिक करना है और आगे की प्रोसेस बताता हूं मैं तो इस तरह से आएगा तो इसकी size भी कम करना है तो move and transform में जाना है आपको इस वाल option पर click करना पेले तो और इसे इस तरह से rotate कर लेना है ठीक है दोस्तों इस तरह से rotate कर लेना है यहाँ पर और आपको क्या करना इस वाल option पर click करना है इस वाल option पर इसे इस तरह से नीचे लाना है ठीक है friends तो तो यहां पर हमारा एक कूछ इस तरह से आ रहा है तो इसे पूरा नीचे इस तरह से ले आना है बट यह अगर अच्छे से नहीं लग रहा तो इसे अभी रहने देते हैं इसे मैं बाद में करके बता दूंगा ठीक है तो इसे अभी थोड़ी दर के लिए डिलीट कर देते हैं इसके अखान आपको यहां से बेक चले जाना है Supreme Effect को ओपन करना है Open करने का आपको या करना है Simple सा आपको recommended option पर click करदेना है और यहां से select all layer पर click करदेना फिर से इस वाल option पर click करना और copy 51 layer करना यहां से बेक जाना Jacket में बेक जाना क्तरी से आना है सोगो open कर लेना है बोपन करने का आपको क्या करना है यहां पर paste कर देना है तो सिम्पल सा इस वाल option पर क्लिक करना और यहां पर पेश्ट रिएर कर लेना ठीक है दोस्तों इस तरह से हो जाएगा उसका अधन आ Всем जी से आग का निसन जीर तरह क्लिक करना दूसरे तीसरे चोथे और जिते भी आअच के निसाने उन पर ये वह लगा हुआ है तो इनने ओपन कर लेना तो यहां पर कुछ इस तरह से हो जाएगा ठीक दोस्टों हूँ इस तरह से हो जाएगा उसके पर आद हमें क्या करना दोस्तों यहां पर आप देख सकते इस तरह से आ गया है ठीक है दोस्तों यहां पर कुछ इस तरह से हो गया है तो हमें क्या करना सबसे जो उपर वाला ग्रूप है इस ग्रूप पर क्लिक कर देना एक बार और उपर थ्री डोट दिखने हैं इस पर click करना और यहां से ungroup कर लेना ठीक है दोस्तों तो यहां पर कुछ इस तरह से हो जाएगा यहां पर आप देख सकते हूँ इस तरह से कुछ हो जाएगा यहां पर और आपका जो status है वो बन कर तैयार हो जाएगा बट उससे पहले हमें क्या करना है यहां पर नीचे आना है नीचे आ जाना है last में ठीक है दोस्तों आपको मैं बताता हूँ इस तरह से यहां पर आपको क्या करना है कुछ इस तरह से आना है और यह जितने भी आपको दीख रहे है name तो आपको इसे हटाना है तो हटा सकते और PNG लगाना है तो लगा सकते वो भी आपको मैं प्रोसेस करकर बताऊंगा या फिर टेलीग्राम पर देदूंगा तो मुझे ऐसे ही ठीक लग रहा है तो हमें क्या करना अभी यह जो इस्टेटेस है वो बन कर तेयार हो जाएगा तो हमें सिंपल से यहां पर यह वाला तीरका निसन दिखेगा इस पर क्लिक करना है और यहां से एक्सपोड वीडियो कर लेना है तो दोस्तों ऐसे न्यू न्यू इस्टेटेस बनाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना